Find LCM of 6/8 and 2 and 1/2, uh, and 15/16। ठीक है, तो अब इसका LCM निकालना है, तो इस टर्म्स में हम कैसे करेंगे, 6/8, ठीक है, इसको मिक्स फ्रैक्शन को सिंपल फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो ये आ जाएगा 5/2, ये आ जाएगा 15/16। ठीक है, तो अब सबसे पहले जो ये फ्रैक्शंस हैं इनको सिंप्लीफाई हम करेंगे। ठीक है, तो ये कट हो रहा है तो ये हो रहा है, तो ये आ जाएगा 3/4, ये आपस में कट नहीं हो रहा तो ये आ जाएगा 5/2, और ये भी कट नहीं हो रहा तो ये भी एज इट इज आ जाएगा। ठीक है, देन अब हमें इनका LCM निकालना है। LCM निकालते हैं तो हम न्यूमरेटर जो टर्म्स हैं उनका क्या निकालेंगे, LCM, और डिनोमिनेटर जो टर्म्स हैं उनका हम निकालेंगे HCF। ठीक है, तो ऊपर वाली टर्म्स का हमें LCM निकालना है, तो LCM हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड यूज करके LCM निकालते हैं। तो ये सबसे पहले स्मॉलेस्ट टर्म 3 पे कट हो रहा है तो ये आ जाएगा 1, यहाँ एज ए 5 और ये 5। अब ये 5 पे कट हो रहा है, ठीक है, तो ये आ जाएगा LCM इसका 3 इंटू 5 मीन्स 15। अब हमें निकालना है HCF 4, 2 एंड 16 का। HCF क्या होता है, जो सब में कॉमन पार्ट होता है। ठीक है, तो HCF का मेथड क्या होता है, जो पहले दोनों स्मॉलेस्ट टर्म्स हैं हमें उनको इस तरीके से डिवाइड डिवीजन मेथड से करना है। ठीक है, तो ये 4, 2 एंड 4 में स्मॉलेस्ट क्या है 2, तो ये उससे डिवाइड करेंगे, किसको, 4 को हम डिवाइड करेंगे। तो ये जब तक करना है तब तक डिविजिबल नहीं हो जाता, ख़त्म नहीं हो जाता। अब ये सॉरी 2 2 ज़ा 4 पे ये चला जाएगा। ठीक है, तो ये ख़त्म, मीन्स 2 एंड 4 का जो HCF है वो क्या आया, 2 आया। लेकिन अभी हमें 16 का भी निकालना है, तो अब इस 16 को हम इस 2 से डिवाइड करेंगे। ठीक है, तो ये 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 एट ज़ा 16 होता है हमारे पास। ठीक है, तो मीन्स 2, 4 एंड 16 का जो HCF आया वो आया हमारे पास 2। HCF क्या आता है, जिस टर्म से हम इसे यहाँ ऐसे डिवाइड कर रहे हैं, यहाँ जो टर्म बच रही है, ठीक है, तो वो आती है हमारे पास HCF। अब LCM निकालना था हमें इन तीनों टर्म्स का, तो वो क्या आएगा, इन तीनों टर्म्स का मीन्स LCM अपॉन HCF। तो LCM आया हमारे पास ये 15 और HCF आया अपॉन 2, तो ये क्या आ गया LCM of these 3 terms. ठीक है, क्लियर है, थैंक यू।